कि कलो फेंज गेट कला समक में को फिर सबकां स्वागत है कрашा है अर्गकी इस लेक्षर में दिसक्स करेंगे थेयुरिज ओंपॉलम के कुछ इंपॉर्टेंट ओPS में डिसक्स करेंगे जो कि he atau Pala भी बहुत ऐँपॉर्टेंट है वे सब फोर्मला डिसक्स करेंगे उसको और उसको सोट ट्रीक से कैसे याद करना है वो भी इसमें हम आपको बताएंगे तो प्रीज आपसे रिक्वेस्ट टेकिए वीडियो आप कम्प्लिट देखें अब और थेओरी ओप कॉलम में जो भी फामले यूजते हैं उसको इजली बे से इस्टार्ट इजली वे से असानी से याद रखते तो फरें चली स्टार्ट करते हैं इसमें अब को सबसे पहला जो फामला याद रखना है वह है कि भूक्लिंग दोटको को छी है बगले उर्कों डियुकर दखोले इसका डिनुएंशन नुख के हिसाब से इस फेजंग hall is a यह पना इसको पीची ले ले होगे के पीची एकपीची ओर रेह तनीन यहर फांवड को तोई लो इतली काぐह फॉर्मुला Bluetooth व्हों तो यह को फिऐ सी यह रहिक हो जो पाई इस्कोर्ड एया अपन ले एली का इस्कोर्ड देख यह फर्मुला हो गी आपका भाकलिक लोड या विलर कीपलिक लोड भी बलते हैं इसको यह फर्मुला आपको याद रखने चुकों यहां पर दिख लिए तेक और कॉन सोर्ट तर्म है वे यार यह आब को यक्यांस मॉडल आपलस प्लस्टिस दिस्टि इलस्टिस रहे अधिया नंत्यश्य आपलेंग दिस्टिस्टाउ कि एली होगे एफेक्टिव लेंथ कि जिसको एलिए से टिनोर करते एफेक्टिक लेंथ मैं इसमें जो अपने को याद करना है वो इसमें जो कंडिशन लोड के हिसाब से जैसे कोई भी बीम है या कॉला में उसका वान इंडिफिक्स है तो उसको याद करने उसका ट्रीक इसमें याद करेंगे तो मैं इसमें क्रिपनी रोड का फॉर्मॉला के तो पाई स्क्वाइर एपन एलीस्वेर इसको याद रखनए बस यह मैं इंपोर्टेट्ट फोर्मॉला इसका है यह बहुत इंपोर्टेंट है कर से इसके बाद इसे में देखते हैं डैप आप बीब केसाफ तियुक्षरा फॉर्मृला है ुसके सब कasına के उसको रहे बिसेटर थै जब देखो में आपirm हाद मैंल ऊपना इसमें मैं इसमें क्या होता है सब एफक्टिव लांट चाने चारों को दखांगे याद करना हुज का तरीक बताएगे सबस्यायर दिहन रखने जब दोनों इंड नंगार कोलम का फिक्स होगा दो जब दोनों इन कॉलम का थे वा हिंज और पिंड अगट तो एफेक्टिव लैंट तो के आगा ल इचल तो यह उसके बाद सगन कर दो बेच जब दो तो यह वोथ इन चाहिक तो यह यह बहुत इन दो पान टो एग दो आगा वान इन फीज और इन अलोपन रूट टू इसमें आपका चोथा कंडिशन के था वान इंडिफीड अधर इंडिफीड तो यह होजागा यहली कोल्ट इसक्टिव लें तो जागा तो यह बस्या याद रखना है इसी को किस इजली बेसे कैसे याद रखना वह इसी को ट्रीख हम देखेंगे यहां पे पर दो यह तो यह पर टाइब बीम योगे एफेक्टिव लें तो यहां बखलिंग लोड सबके लिए लगा लगा फर्मुला वजागा तो देखो क्या हो किया हों जब दोनों इंड़ क्या होगा है हींज और पिंड रहान थिफ्यक्टिव लेंग यहां लेंद्गेक्वल अलिए टो यह बोद इंदिधिक्ष्णा तो अलब है 2 हो जागा गा वान फिक्ट्रादर इन ही डैगा तो अलवान व्रू खंव रोडु और वान इ कि आपको दोनों हींज कर देना है उसके बाद प्रिश्ट गर देना है उसके वाद एदर हींजुकिप ओड़ रखरी लूम शेरी यूड रिख हैं यहीं इसमें ट्रिक हो दूसरा कोई ट्रिक नहीं सेङलिया आप याद रखेंगे इसको तो कभी नी बुनेंगे इसके बाद आप एक एक करके इसका देख रहेते हैं कि टिटिवर्य या बखलिंग लोट क्या होगा इसके फार्मॉले के साब से तो जब एली हो गया तो यह बखलिंग लोट क्या हो जागा यहां पर पीच वर्टुप पार स्वार एई आई कि अपन एक जगे बाद एक अलिए स्कॉर फूर्ण दूसरे कंडिशन के लिए क्या हो जागा पीची एक्वाल टू पाई स्क्वार ईड़ाई अपान अल वैट टू एटो लगाए टू यह फूर जाएगा डारेक्ट इसको कर लाएं आप रखें पोर पाई स्क्वार यह अपने अल स्क्वार यह कंडिशन जाए इसके लिए जो तीसरे में देखेंगे तो इसका हो टू पाई है इसवार ईए आई है अपन अलस्क्राइब है जब चाते कंडिशन के लिए देखें लेंगे तो इसका वाज़ा के लोड यह बखनें लोड हो जाएगा पाई स्क्वार आइए अपन लिटी टू है तो फोर है इसको है यह क्या फॉमला है इसका कि इतने ही याद रखना है इसी से रिलेटेड़ गेट में इसी से प्रोलोम बनता है इसे ज्यादा तो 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 स्कॉलर में थुद्स फॉलों में थोड़ा पूलोम बनता है उसके दिया है यह कंडिशन चारों condition पूछ लेता है तो फ्रेंट ये वीडियों आपको कैसा लगा प्लीज लाइक और कमेंट करके अमें बता है और अगर अभी तख आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं कि तो प्लीज से सब्सक्राइब करने थेंक्यों फ्रेंट वाचिंग फॉर्ट इस वीडियो है वे नाइस डें झाल झाल